एक हालो तुक्owe captive और तो जैसे कि आप लोग फ्रीम पर देख सकते हैं। आज हूँस पेज नंबोर 2 करेंगे। इस पेज में आप को दिख्ञा है हम पैस्टेर्स कराते है तो चलिए इस पेज को हम सबदे हैं। लेकिन इसको करने से पहले सबसे पहले हमें इसकी heading को रीड करना पड़ेगा चलिए रीड करते हैं Draw the patterns as shown in each box using crayons or oil pastel of your choice आप अपने choice से crayons या oil pastel जो भी आपको पसंद है या जो भी आपके पास available है उसकी help से आपको इन patterns को draw करना हैं ओके students तो चलिए मैं आपको try करके दिखाती हूँ देखिए सबसे पहले कि देखिए curve है जितने भी हमारी patterns है सारे curve बेस पर हैं तो हमें curve ही करना है तो मैं आपको करके दिखा रही हूँ देखिए जिसकी first है हमारा जैसे C बनाते हैं हम इस तरह से हमें ये curve करना है ठीक है इस तरह से इस तरह से ओके students सेम इस तरह से जो next pattern है वो फिर से हमारा curve है इस तरह से हम curve करेंगे इसको and then join करके फिर से again curve ओके so next one है इसका face नीचे के side है तो हमें फिर से इसको बनाना पड़ेगा इस तरह से नीचे के side face करके and then again join करके इस तरह से okay so next one है इसका face हमारा उपर के side है तो हम इसको उपर के side इस तरह से draw करेंगे okay students last one हमारा pattern है rolling and curve ठीक है okay हम फिर से try करते हैं last video में भी मैंने आपको इस तरह का सिखाया था यह देखिए इस video में हमने last video में भी हमने किया था same इसी तरह से हम इस video में भी करेंगे तो चलिए करते हैं एक point से हम start करेंगे and then roll and again and again okay students तो इसी तरह से आपको इपेज नंबर 3 करना है okay students तो आज का आपका वर्क यही है कि आपको पेज नंबर 3 करना है with the help of trions or oil pestle जो भी आपके पास available है या जो भी आपको पसंद है okay तो मैंने यह सारी आपको एक अलग से notebook में करके दिखाया है लेकिन आपको यह जितने भी patterns है वो सारी बुक में ही cover करने हैं so okay bye bye students have a good day